तो इस प्यारे से दिन के साथ शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और देखिए कितना मस्त वाला आज मौसम हो रखा है और रेंबो भी निकला कितना प्यारा लग रहा है एक्चली ना दो रेंबो हैं बट कैमरा में सिर्फ एक ही दिख रहा है दूसरा विजिवल नहीं हो रह अच्छा बद्दे किसका है हैपी बद्दे किसका है पापा आप पापा को कैसे विश करोगे अच्छा आप ऐसे विश करोगे वेरी नाइस तो अभी दिता ने नाई नाई कर लिया बस अब इसके हीर कोम करने आ है और क्या करना अभी दिता को दूद्दू देना है है ना पीना ना दुद्दू अभी आपको तो आज केक की स्टोरी यह है कि मैंना फर्स टाइम ट्राइ कर रही हूं मैंने कभी भी नहीं बनाया फ्रोस्टिंग वाला केक सिंपल जो बेस है ना वो तो हमेशा से ही बनाती हूं बच्चों के लिए बद हाँ यह आज फर्स टाइम ट सॉरी हाफ कप और बटर है वो 2 टेबल स्पून है हमें ले रही हूं तो बटर जो है वो अप्शनल है नहीं अगर आपके वास उसकिप कर सकते हैं तो यहां पे मैं साथ ही में अड़ कर रही हूं पावडर शूगर वन बाई थी कप और वन बाई थी कप ही मैं मिल्कमेड ना कुछ ऐसा टेक्शर आएगा तो जो दूद रखा था ना हमने विनेगर डाल के वो हम total इस मिक्षर में डालेंगे थोड़ा जब कर दो को het texture करेंग handle करेंगे तो देखिए जो मिक्षर है हमारा कुछ इस consistency में आ गया neur energy इंग्रीडीयंट заें करते हैं यहां पेडा कप 2 कप यूज़ करने हैं चाहरा कोको पॉडर यूज़ कर रही हो नहीं erzählt, शोलेक था बीज अकोल मेजन करने हैं तो अगर आपके बड़ा स्टेनर है तो ये एक ही बार में स्टेप हो जाएगा बट मुझे ये दो स्टेप में करना पड़ा था क्योंकि छोटा स्टेनर है इसी लिए तो ये जो ट्राइन क्रीर्स है ना मैं एक वर मिक्स कर लेरी हूं चम्मच से ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए तो चलिए अब हम करते हैं मिक्स इसको जो दूद वाला हमने मिक्षर बनाया था उसमें तो थोड़ा थोड़ा हम Mhips करेंगे अच्छे से मिक्स करते हुए जाएंगे थोड़ा और अगर हमें लगेगा ना की थोड़ा सा ड्राय है तो हम बीच में जो वींएगर वाला दूद रखाथा था ना अच्छा लग रहा है कि अच्छा बनेगा तो जो ड्राइए इंग्रीजेंट्स थे ना वो सारे के सारे हमने कर दिये मिक्स और जितना हमें लग रहा है दूद्ध उतना हमने डूद्ध एड़ करके इसको मिक्स कर लिया केक का मिक्षिर है अच्छे से रेडी हो गया कुछ ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए हमें और 3-4 चमश दूद्ध के बचे हैं बाकी पूरा का पूरा दूद्ध लग गया और यहां पर मैं आपको दिखा रहे हूं एक तीन मेरे पास यह पड़ा हूआ है बट मुझे राउंड कोई नहीं घर का केक खुद से बनाया था बहुत ही अच्छा था तो जो केक का मिक्षर रेडी किया था हमने वह मैं ट्रांसफर कर दे रही हूं इस बॉक्स में और बोक्स के बेस में मैंने ना लाइनर कट किया है राउंड शेव में वह लगाया है अगर आपके पास लाइन से ग्रीज कर सकते हैं तब भी ना केक बहुत अच्छे से निकल जाता है तो यहां पर मैं तीन-चार बार टैप टैप कर लें इस बॉक्स को और रख दे रही हूं माइक्रोवेव में चोबिस मिनट के लिए तो मैंने अप्रोक्सिमेटली यहां पे थर्टी मिनट्स लगे थ बाकी डिपेंड करता है माइक्रोवेव तो माइक्रोवेव यहां अगर आप कडाई में बना रहे हैं तो यहां पे ना मैंने एक वेट क्लोथ लिया है उससे ढख दिया है और अब यह ठंडा हो चुका है केक तो मैं क्लिंग रैप से इसको ढख के फ्रिज में रख दूंगी क्योंकि मुझे ना चार पांच वजे के करीब इसको डैकॉरेट करना है क्रीम से क्योंकि सान भी आईगी ना स्कूल से तो उसको करना है उसने मेरे को बोल के गए थी कि ममा आपना बाकी सारी तैयारी करके रखना तो यहां पे ना मैं विपिंग क्रीम का जो मिक्स आता ना यूagen करना है ना मैं यूश यूश है यूश करना है यूश यहांरे क्योंते ही ऊखना लिएक यूश करना है हमें 200 Quinn ना तो मिक्स कर लेंगे i daoєr ना सब्गा से करषी मैं यहां यहां पितिन ना ने समय दहा दा दूख जाति है इस लिपिंग देक्षिए खाट की आं यही जब इसकी पीक्स बनने लग जाएंगी ना तो इट मींज यह रेडी है क्रीम हमारी फ्रॉस्टिंग के लिए तो देखिए दीरे दीरे अब इसको मिक्स करते हुए जो है यह पीक्स बनने स्टार्ट हो गई है देखिए मैं आपको दिखा रही है इससे अच्छे से दिखेगा तो देखिए अच्छे से इसकी पीक्स बन रही है ना तो इट मींज यह रेडी है तो यह जो बॉल है इसको मैं टेड़ा मेडा करके दिखा रही हूं नहीं गिर रही है यह जो क्रीम तो यह परफेक्ट आइडिया है हमा फिर स्कूल से आके ही हमने जो केक है ना आगे का प्रोसेस किया था तो यहां पे एक और जुगार लगा रहे हैं हम चार कटोरियां ली मैंने और यहां पे यह जो एक्सरसाइज का स्पीनर आता है ना वो रख दिया कटोरियों के उपर और उसके उपर रख दी प्लेट ताकि क्योंकि केक स्पीनर तो हमारे पास है नहीं तो जुगार तो हमको कैसे तैसे करना ही था तो वर्क इतना अच्छे सुतों नहीं कर रहा था यह एक साइड को टेड़ा हो जा रहा था बढ़ा काफी हद तक हमने आरा साथ दिया और यह दिखे केक के उपर नहीं क्रेक्स आगे तो दो मार्क बना ले रही हूं चाकू की सायता से क्योंकि मुझे ना यह थ्रेड से कट करना है एक्चुली जो परफेक्ट कट कर लेते हैं उनको तो चाकू से कट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती बट मुझे लग रहा था कि चाकू से मैं गड़बड कर सकती हूं तो इकटे हो जाएंगे और यह जो लेयर है केक की अलग हो जाएगी देखे कितना इवन केक कट के आया है और मैं बता रही थी ना टेक्शर केक का कितना ही अच्छा आया है बस वह थोड़ा सा उसकी टिन की वज़ा से गड़बड हो गया अधर्वाइस बहुत ही परफेक्ट ब तो आप भी यह वाला है के यूज़ कर सकते हैं तो यह दूसरी लेयर है यह भी मैंने कट कर ली और देखिए जो दूसरी लेयर है यह भी कितनी परफेक्ट आई है तो चलिए अब करते हैं केक को एसेंबल तो प्लेट के ऊपर मैंने थोड़ी सी लगा दी क्रीम और यहां प क्रीम की एक लेयर लगा दी और अब यहां पे जो उपर वाला जो सबसे टॉप वाला स्लाइस कट किया था हमने वो मीडल में रखना है तो इसको भी मैं सेम प्रोसेस कर रही हूं शुगर सिरफ जो है उससे थोड़ा सा कर दे रही हूं और यहां पे ना क्रीम में मैंने सबसे जादा अच्छा होते है एवन होते है तो इसको भी सेम प्रोसेस किया मैंने पहले शुगर सिरफ से टच अप दिया और उसके बाद जो है क्रीम की लिए लगा दी तो यहां पे ना हमें क्रीम की फिनिश नहीं अगर अच्छे से लग रही है कि फिनिश नहीं आ रही है स志प है करना सब्साइब चुकलिट से में शुकुलेट के लिए चॉकलिट के एक लिए चौकल पीलर से कर ले रही हूं है यहां पर नाइव से हम कर लेते हैं इसको की जो क्रीब है ribbon क्विंकि अब फुल जुगारु टेक है तो एक क्रीम भोते हैं यह क्रीम क्रीशन के उपर और तो स्क्रापर यूज स geschया थे जो वाशन लिख दूनिक तो चलो आलमोस्ट हमारा जो केक है वो रेडी हो ही गया है जो जुगाड हमने किया था उससे तो इतनी ही फिनिशिंग आएगी और अब सान्वी बना रही है यहां पे इसके फ्लावर्स क्यूंकि जब से हम प्लैन कर रहे थे ना कि केक हम घर में बनाएंगे खुझ से तो सान् डेकोरेट का काम है सान्वी ने किया है और देखने में कितना अच्छा लग रहा है केक तो जितना देखने में अच्छा लग रहा है नë अक्च्छल में खाने में भी बहुत ही टेस्टी था सो वही है कि हम देखो प्रोफेशनल बेकर तो है नहीं बट खुद से बनाके जो हम प्रेजन्ट करते हैं ना उसकी एक्साइटमेंट लेवल और जो सैटिस्फेक्शन है वो अलगी तरह का होता है सो यही था आज की वीडियो में